इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वालें क्लास 12 NCRT चेप्टर नमबर 6 EMI लेक्ट्रमेडिक इंडक्शन उसके अंदर हम लोग बात करेंगे फेराडेक्स लोस की राइस तो उसके अंदर उसने दो स्टेटमेंट दिये जिसके हम बात करते हैं कि लिए आप लोग हमारा चेंज करोगे तो ही क्या होगा कि हमारी जो दूसरी कोई उसके अंदर क्या होगा करन्ट इंडियूस होगा और उसने दूसरा स्टेटमेंट दिया इडिस नेगेटिव ओफ रेट ओफ चेंज ओफ अमेगनेटिक फ्लोक्स राइट इस कोल्ड यह मतलग थी टाइन के साथ अ अगर उसके फ्लोक्स के रेट में काईट कम चेंज होगा तो उसमें EMF और करन्ट भी क्या होगा क्या होगा और इसके उपर से उसने इक्वेशन बनाया E is equal to minus delta 5 by delta T और आप उसका डिफ्रेंस सेशन करोगे तो आपको मिलेगा E is equal to minus d5 by dt और यहां पर minus क्यो है क्यो है क्यों आप भी हमने दाश वीडियो में की हुई रहे और इस इक्वेशन की मिले से आप लोग कही सारे केसी स्टडी कर सकोगे जैसे कि अगर मेंगनेटिक फिल्म में चेंज होगा तो उसका डिफ्रेंसियसन करना होगा अगर उसका एरिया चेंज होगा तो उसके लिए में कितना मि बड़ेगी खटेगी तो उसके यह में कितना चेंज होगा फिर उसके एंगल में चेंज होगा तो इस वीडियो को अनुत देखेगा तो यहां पे आप लोग देख सकते हो कि उसने फर्स स्टेट्मेंट में बताया कि अगर किसी भी सर्क्रीट में से पास होगा तो उसका चेंज होना जाए है जो हम लोग ने एक्स्परिमेंट के अंदर भी देखा था तो ही क्या होगा कि उसके अंदर EMA प्रोडूस होगा और फ्लॉक्स राइट उसके रेट ऑब चेंज मरलोग के डिफाइब डिटी के ब्र प्रोडूस होगा तो इसी स्टेटमेंट को आप लोग इस इक्वेशन में से देख सकते हो राइट आप लोग बोल सकते हो इस नेगेटिव और राइट चेंज ओ फ्लॉक्स रिस्पेक्ट टू टाइम इस इकोल टू प्रोडूस होगा कि दोस्तो मैंने आपको बताया था कि टाइम के साथ अगर फ्लॉक्स चेंज होगा डी को बलेंगे लोग डिफरेंस और डिफरेंस तो उसमें ये में प्रोडूस होगा अब अगर इसी कोईल के अंदर दोस्तों यहां पे एंड टर्न सांगे तो यह एक्वेशन होगा इस इकोल टू माइनस एन इंटू दीफाइ और रिफिएर राइट्स अब इस एक्वेशन के अंदर अंदर अपर बिक और तो आपर में लोग रहत से का स्था खांध दिफी् seeing आके vector का magnetic field B के साथ angle और दोस्तों इसकी कीमत यहाँ पे हम लोग values की यहाँ पे हम एप्लाइ करके हैं अलग लोग cases करने वाले हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि e is equal to आपको मिलेगा minus n into d5 by dt का मतलब दोस्तों क्या होगा उसका difference मतलब की 5 2 minus 5 1 upon t minus 0 अब इस value को मिलोग यहाँ पे apply करेंगे तो आपको मिलेगा minus n into 5 2 मतलब यहाँ पे दोस्तों एको क्या लेंगे constant लिने वार हैं एको हम लोग constant लेंगे तो क्या होगा और b को हम लोग चेंज करेंगे तो मतलब यहाँ पे होगा b2 into a cos theta minus b1 into a cos theta upon आपको मिलेगा यहाँ पे दोस्तों खास द्यानक में हम लोगों ने सिर्फ b को ही change किया हुआ है और आगे भी हम लोग सभी cases लेने वाले है लास्ट टेप यहाँ पे आप लोग एक सत्य हो कि a और cos theta आप लोग common निकालोगे तो आपको मिलेगा n into a right cos theta in bracket आपको मिलेगा b2 minus b1 right upon upon t right ready दूसरी एक चीज आपको दूस्तों पताओने चाहिए कि हम लोगों ने angular velocity के अंदर पढ़ा था की angular velocity omega is equal angular displacement angular displacement upon time right यहाँ पर लोग theta को subject बनाओगे तो आप लोगों मिलेगा theta is equal to omega t right theta is equal to omega t और इसी theta की value आप लोग यहाँ पर apply कर सकते हो right और आगे की equations हम लोग cases के form में solve करेंगे right तो यहाँ पर दोस्तों लोग सबसे पहले first case लेंगे उससे पहले मिया यहाँ पर क्या करोगा दोस्तों की flux का equation फिसलिक डालूँगा आपको easy रहेगा right phi is equal to ba course और ठीटा की जगा पे में मैंने भी आपको सम्झाए ठीटा की जगा पे में लिकेंगा omega t right और इसको put कर गाम लोग कहीं सार केसी solve करेंगे और जीतने भी आप steps लग सकते हो वो सब आप लिए आपको MC की में काम आई है तो यगर इस लूप का दोस्तों area change होगा right only area change होगा तो इस equation को आप लोग के से लिक सपोगे तो यहाँ पर आपको EMF is equal to minus n into अब दोस्तों यहाँ पर area change होगा तो बाकी quantity को आप लोग क्या करोगे बाहर निकाल दोगे तो b right into क्या होगा cos omega t 2 निकाल जाएगा और आपको सिर्फ differentiation करना होगा d a by dt right आपको differentiation करना होगा d a by dt same होगा दोस्तों यहाँ पर magnetic field change होगा right तो इससा इक पिसन अब लोगों नहीं देखा था आप लोगों को सिब्लिक ना होगा e is equal to तो यहाँ पर आप लोगों क्यादिया और cos को आप लोगों को निकालना होगा minus a right into cos omega t क्या हो जाएगा दोस्तों क्या होगा और यहाँ पर n turns आएगे और b का only क्या होगा differentiation क्योंकि यहाँ पर only b change हो रहा है d b by dt औ और आपको b value दी जाए तो आप लोग इसका दोस्तों angle change होगा तो क्या होगा इसमें भी आप खाज ज्यानक ना यहाँ पर आप लोगों को मिलेगा angle change होगा तो आप लोगों को बाकी की quantity constant रखने होगी यहाँ कोई इसका differentiation लेना होगा right तो हम लोग यह में प्रेकरेशन रेप्लाइ करेंगे e is equal to minus n right into d5 by dt अब आप इसकी value पूट करोगे दोस्तों minus n right यहाँ पर हम लोग b into a सब बाहर निकार देंगे आपको मिलेगा असे d by dt और यहाँ पर हम लोग cos omega t का क्या करेंगे क्योंकि यहाँ पे angle change हो रहा है angle change हो रहा है तो आगे हम बढ़ेंगे तो मिलेगा n into b into a अब दोस्तों आपको पता होना है कि cos का differentiation क्या होगा minus sin right minus sin omega t और आपको एक खास यानक ना होगा कि t के बाजू का जो step होगा वो differentiation का rule के मुताबिक बाजू में एक्स्ट्रा आजाएगा मरण लोग की omega right और यहाँ पर होगा minus minus plus और इस step को आपको आपको मिलेगा n into omega into a into b right sin omega t दोस्तों यह equation होगा generator की अंदर तो आप लोग जब इस chapter के end में generator की theory study करोगे तब भी आप इस equation का अपको लोग फिर से प्रू right यहाँ पर आप यहाँ रख सकते हो नवाब sin omega t right जहाँ पर n होगे उसके turns omega होगी उसकी angular velocity a होगा उसका right cross section area और b होगा यहाँ पर magnetic field right यहाँ पर आपको मिलेगा induce करन तो दोस्तों आपको लोगो को ohms apply करना होगा V is equal to IR और यहाँ पर हम लोग V को voltage और इस chapter में हम लोग ब आना होगा तो आपको मिलेगा I is equal to E by R right और E का equation आप लोगो के लिए तयार ही होगे यहाँ पर आप apply कर सकते हो minus N into d5 by dt right और अपको आपको R लिखना भूलना नहीं ही right अब हम आगे बात करें तो induced charge की तो charge का equation सबसे पहले आपको पत्ता ना जाए दोस्तों कि induced current I is equal to आपक dq by dt अब आपको charge find करना होगा इसलिए charge को सब्सक्राइब बनाना होगा तो आपको मिलेगा right dq is equal to यहाँ पर dt क्या होगा है सामने जाएगा आपको मिलेगा I into dt बस आप दोस्तों क्या करना होगा इसी I की value को आपको यहाँ पर apply करना होगा तो आपको मिलेगा minus N by R into d5 by dt औ into dt के आएगा इस equation का आएगा तो आपको मिलेगा right dt dt change होएगा और आपको मिलेगा minus N by R into d5 right यहाँ आप दोस्तों इस equation में देख सकते हो कि अगर आपको पूछा जाए right कि यहाँ पर चार्ज इंडिस होगा वो किस पे independent होगा हमलों कि depend नहीं होगा तो आप लोग देख सकत power b का equation आपको पता होना जाए right square by R और आप लोग बोल सकते हो e square by R chapter 3 के मुताबिक और यहाँ पर मैंने बताए आपको voltage की जगहा पर हम लोग apply करेंगे emf e तो आपको मिलेगा square by r बस आप लोगों को e की value यहाँ पर apply करना होगी right तो यहाँ पर आप स्क्वेर करोगे तो minus का हो जाएका plus आपको मिलेगा n square फिर आपको मिलेगा d5 by dt उसका whole square right और दूसरी बात आपको यहाँ पर upon R होगा वो एक लाइक करना भूल लानी है right तो यहाँ पर आप लोग देख सबते हो कि हम लोगों को ने कहीं सारे कैसी स्पेरारेस का लोग के अंदर study किये जो आपको ज पर शां, आपको मिलेगा प्रिक्वा, अजल मिलेगा झाल साकती जो आपको मिलगा है let दूना कि हम दिता है जो rapidly upecket darf पको कि हम क्या है तो Schedule कि जहाँ व मिले खिता है?